नमस्ते दोस्तों, मैं आशीष मौर्य। दोस्तों, यह टाटा 260 DI old model की गाड़ी है। दोस्तों, बहुत से कमेंट आए हैं कि टाटा 207 का स्टीयरिंग बहुत टाइट है, स्टीयरिंग में प्ले है, फ्रंट टायर एक तरफ घिस रहे हैं और टायर बबलिंग करता है, ऐसा क्यों है? दोस्तों, बहुत से लोग फ्रंट टायर एक तरफ घिसने पर अपने से जाकर ऑटोमेटिक अलाइनमेंट करवा लेते हैं, लेकिन बाद में फिर टायर घिसने लगता है। ऐसा क्यों होता है? इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। आपको जब भी ऑटोमेटिक अलाइनमेंट करवाना हो तो पहले अपने मैकेनिक से फ्रंट सस्पेंशन की बुशिंग, बाल जॉइंट, टायराडेंट सभी को चेक करवाएं। सही होने पर ही ऑटोमेटिक अलाइनमेंट करवाना चाहिए। आप अपने मैकेनिक के राय से ही ऑटोमेटिक अलाइनमेंट करवाएं। तो आइए आगे देखते हैं टायर किस तरह से घिसे हुए हैं। दोस्तों, राइट साइड का टायर बहुत ज़्यादा घिस गया है, आप देख सकते हैं यहाँ टायर का जो प्लाई है वह दिख रहा है। दोस्तों, ऐसा क्यों है? तो पहले टायर को जैक की मदद से उठाएंगे और टायर को पकड़कर लेफ्ट राइट प्ले करेंगे ऐसे। तो यहाँ जो सेंटर लिंक राड है उसके किट में प्ले है और राड के इस तरफ भी बहुत ज़्यादा प्ले है। यहाँ आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा प्ले है। इसका जो टायराड गोली है ये बिल्कुल सही है, इसमें प्ले नहीं है। और यहाँ सेंटर पिन ब्रैकेट में भी बहुत ज़्यादा प्ले है, ऐसे प्ले करने पर मालूम चलता है। इसी वजह से स्टीयरिंग में प्ले होता है और टायर एक तरफ घिसता है और बबलिंग करता है। और सबसे बड़ा कारण यहाँ बाल जॉइंट से है। यहाँ जो बाल जॉइंट लगा हुआ है ये भी बिल्कुल ख़राब हो गए हैं। मैं अभी आपको टायर ऊपर नीचे करके दिखाता हूँ। तो यहाँ आप ऊपर वाले बाल जॉइंट में देख सकते हैं बहुत ज़्यादा प्ले है और नीचे वाले में भी बहुत ज़्यादा प्ले है। स्टीयरिंग जाम चलने का सबसे बड़ा कारण यही है, ये बाल जॉइंट घिस गए हैं, ख़राब हो गए हैं, इसी वजह से स्टीयरिंग टाइट चलता है। दोस्तों, अब मैं इसके दोनों तरफ के बाल जॉइंट को चेंज करूंगा और इसी के साथ फ्रंट हब के बेयरिंग को भी ग्रीस करूंगा। तो पहले व्हील को खोलेंगे, इस हब कैप को खोलेंगे, चकनट से काटर पिन को निकालेंगे और 32 नंबर टूल से चकनट को खोल देंगे। और यहाँ से कैलिपर पिन के बोल्ट को भी खोलेंगे। और यहाँ पर ब्रेक पाइप ब्रैकेट लगा हुआ है, इसे भी खोल देंगे।
और ऐसे असेंबली को निकाल देंगे। इसके डिस्पैड को भी बाहर निकाल देंगे और डिस्पैड पत्ती को भी निकालेंगे। इस ब्रैकेट को 18 नंबर टूल से खोल देंगे। अब आसानी से हब बाहर आ जाएगा ऐसे। दोस्तों, यह बेयरिंग सीम है और यह सॉकेट है। बेयरिंग और ऑयल सील को बाहर निकाल देंगे। दोस्तों, अब इसके बाल ज्वाइंट को निकालेंगे। तो पहले यहाँ से कटर पिन को निकालते हैं। और 24 नंबर टूल से इसके नट को खोल देंगे और यहाँ एक राड की मदद से इसे ऐसे निकाल देंगे। नट को खोलकर कैंची को ऊपर कर देंगे ऐसे, और इस कैलिपर असेंबली को एक तरफ रख देंगे और इस थायराइड गोली को खोलकर निकालेंगे। काटर पिन को निकाल लेते हैं और इसके नट को 18 नंबर टूल से खोल देंगे। और इसे भी राड की मदद से ही ऐसे निकालेंगे। ऐसे थायराइड गोली निकल जाएगा। अब यहाँ से लोअर बाल ज्वाइंट को निकालेंगे। इस कटर पिन को निकाल देंगे। इस नट को 22 नंबर टूल से खोल देंगे। नट को खोलने के बाद बाल ज्वाइंट निकालने के लिए यहाँ पर ऐसे चोट देना होता है। ऐसे चोट देने पर बाल ज्वाइंट निकल जाएगा। ऐसे बाल ज्वाइंट निकल जाएगा।
ये इसका लोअर बाल जॉइंट है, ये आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा कट चुका है ये। इसे निकालने के लिए यहाँ पर एक लाक लगा हुआ है, इसे निकालेंगे। इसे ऐसे निकाल लेते हैं। इसके बाल जॉइंट को निकालने के लिए यहाँ पर चोट देना होगा। ऐसे लोअर बाल जॉइंट निकलेगा। ऐसे लोअर बाल जॉइंट को निकाल लेंगे। दोस्तों अब यहाँ ऊपर अपर बाल जॉइंट को निकालना है तो यहाँ पर ये चार बोल्ट लगे हुए हैं। इसे तेरह नंबर टूल से खोल लेंगे। इसमें नट बोल्ट लगे हुए हैं। नीचे से नट को पकड़ना होगा और ऐसे बाल जॉइंट निकल जाएगा। ये भी बिल्कुल ख़राब हो गए हैं। दोस्तों ये नया वाला बाल जॉइंट है। ये टाटा 207 lower ball joint and upper ball joint है ये। दोस्तों इसकी एमआरपी उनतीस सौ तिहत्तर रुपये है। दोस्तों इस बॉक्स में आगे के दोनों तरफ के बाल जॉइंट होते हैं, दो लेफ़्ट साइड दो राइट साइड लगते हैं। तो अभी मैं एक साइड के अपर लोअर बाल जॉइंट को लगाता हूँ। दोस्तों यहाँ पर इसे ऐसे लगाएंगे, इसमें उल्टा सीधा नहीं होता है। ये ऐसे यहाँ पर लग जाएगा और इसके नट बोल्ट को अच्छे से टाइट कर देंगे। ऐसे नट बोल्ट को अच्छे से टाइट कर देंगे। तो यहाँ अब आप देख सकते हैं ये अच्छे से लग गया है। अब इसके लोअर बाल जॉइंट को लगाएंगे तो जहाँ लोअर बाल जॉइंट को बैठाना है वहाँ बालू कागज़ से अच्छे से साफ़ कर देंगे। और यहाँ ऐसे रख कर बाल जॉइंट को लगाएंगे। बाल जॉइंट में थोड़ा ऑयल लगा देंगे जिसे बैठाने में आसानी होगी। बाल जॉइंट को सेंटर में रखेंगे और ऐसे बैठा लेंगे। ऐसे बाल जॉइंट आसानी से बैठ जाएगा।
यहाँ आप देख सकते हैं बॉल जॉइंट अच्छे से बैठ गया है। अब इसके लाक को लगा देंगे। यहाँ ऐसे लाक को लगा देना है। यहाँ लाक अच्छे से बैठ गया है। अब इसे कैंची में फिट करेंगे तो यहाँ ऐसे लगाएंगे। और इसके नट को 22 नंबर टूल से अच्छे से टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद इसके काटर पिन को भी लगाएंगे। दोस्तों इसके कैलिपर असेंबली को पहले इधर कर लेंगे, ऊपर वाले बॉल जॉइंट को लगाएंगे ऐसे। इसके नट को टाइट करने के बाद इसके काटर पिन को भी अच्छे से लगा देंगे। अब यहाँ आप देख सकते हैं इसमें ज़रा सा भी प्ले नहीं है, ऐसे मूव करना चाहिए ये स्पंडल। अब इसके थायराइड गोली को भी लगा लेते हैं। यहाँ ये अभी पुराना वाला ही थायराइड गोली है तो इसमें थोड़ा ग्रीस लगा देंगे। थायराइड गोली अभी ठीक है, इसे साफ़ करने के बाद इसमें थोड़ा ग्रीस लगाकर इसे लगाएंगे। लगाने के बाद इसे अच्छे से टाइट कर देंगे और इसके काटर पिन को भी लगा देंगे। दोस्तों यहाँ बैरिंग की धुलाई अच्छे से हो गई है, इसके हब की भी सफाई अच्छे से हो गई है। इसके हब में ग्रीस भर देंगे ऐसे और इसके बैरिंग में भी ग्रीस को भरेंगे अच्छे से। दोस्तों मैंने Bolero front hub greasing part one और रियर हब ग्रीसिंग पार्ट टू और टाटा सफारी डायको 2.2 का फ्रंट हब ग्रीसिंग का वीडियो बनाया है। दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप उसे ज़रूर वॉच करें। दोस्तों मैं जेनरेटर, ट्रैक्टर और फोर व्हीलर के ढेरों वीडियो यूट्यूब पर अपलोड किया है और मैंने प्लेलिस्ट भी बनाया हुआ है। जिस गाड़ी के बारे में देखना चाहते हैं वहां से देख सकते हैं।
दोस्तों, बेयरिंग में ग्रीस को अच्छे से भरने के बाद इसे लगा देंगे। बेयरिंग लगाने के बाद ऑयल सील को भी लगा देंगे। और हब को यहाँ ऐसे लगाएंगे। हब को लगाने के बाद इस सॉकेट को अंदर डालेंगे ऐसे। सॉकेट को लगाने के बाद इस सिम को लगाएंगे, उसके बाद बेयरिंग को लगाएंगे ऐसे। दोस्तों, इस वाशर में नीचे ऊपर कट दिया हुआ है और इस बंडल में जो कट है उसी में इस वाशर को ऐसे लगाएंगे। यहाँ ऐसे वाशर लगेगा और इसके चकनट को लगा देंगे। चकनट को अच्छे से टाइट कर देंगे। चकनट टाइट करने के बाद इसे चेक कर लेंगे तो यहाँ हब बिल्कुल फ्री घूम रहा है, इसमें प्ले भी नहीं है। अब इसके काटर पिन को लगा देंगे और इसके कैप को भी यहाँ लगा देंगे ऐसे। दोस्तों, हब लगाने के बाद इस कैलिपर ब्रैकेट को लगाएंगे यहाँ पर ऐसे और इसके दोनों बोल्ट को अच्छे से टाइट कर देंगे। ब्रैकेट टाइट करने के बाद डिस्पैच को लगाएंगे और इस पत्ती को यहाँ ऐसे लगा देंगे। अब डिस्पैच को लगाएंगे ऐसे। डिस्पैच ऐसे लग जाएगा। अब इसके कैलिपर असेंबली को लगाएंगे, यहाँ ऐसे इसको लगा लेना है, ये आसानी से लग जाएगा। कैलिपर असेंबली लगाने के बाद कैलिपर पिन के बोल्ट को टाइट करेंगे। कैलिपर पिन के बोल्ट को टाइट करने के बाद हब को घुमाकर चेक कर लेंगे तो यहाँ हब ठीक है, फ्री घूम रहा है। अब इसके ब्रेक पाइप ब्रैकेट को भी लगा देंगे। दोस्तों, यहाँ बॉल जॉइंट को लगा लिया हूँ और ग्रीसिंग भी हो गई है। ऐसे ही दूसरे तरफ भी कर लेंगे। दोस्तों, इसका बुशिंग भी ख़राब है और सेंटर लिंक राड किट और सेंटर पिन ब्रैकेट भी ख़राब है। अभी कस्टमर के पास पैसे कम है, अगली बार बनवाएंगे। तो और बाकी काम का वीडियो मैं आपको कुछ समय बाद दिखाऊंगा। आप मेरे चैनल पर बने रहें, मैं आगे भी आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो लाता रहूँगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।